दोस्तों आज हम रिव्यू करने जा रहा है Continental Conti Cross UHP और आज जो हमारे पास में टायर है उसका साइज है 255-50R19-107Y-XL देख सकते हैं आप ग्रूज कितने स्मूध और कितने प्रीमियम ग्रूज है काफ़े प्रीमियम साइज भी है और काफ़े प्रीमियम टायर की क्वालिटी भी है साइट प्रोफाइल भी चेक करिए आप 255-59R19 Conti Cross की प्रॉपर बेजिंग दी गई है ये साइट से भी आप चेक करिए टायर काफ़े एक्जोटिक और काफ़े सूपर प्रीमियम कार्स के लिए ये साइज है जो कि आप देख रहे हैं और ये जो पर्टिकुलर साइज है 255-59R19 ये पर्टिकुलर है BMW GT Series 4 Series के लिए है ये टायर काफ़ी प्रीमियम सेडान गाड़ी है जिसके अंदर ये टायर लगने लगेगा आप देख सकते हैं इसके ग्रूज प्रॉपर ये है इस साइट का ग्रूज आउटसाइड ग्रूज है ये सेंटर ग्रूज है और ये इनसाइट पैटन है इसका और ये जो दोनों आपको लाइनिंग्स दिख रही है ये एर पासिंग के लिए है लाइन्स प्रॉपर एक टेक्नोलोजी का प्रॉपर इस्तमाल करा गया है कॉंटिनेंटल एक टेड़ सो साल पुरानी कंपणी है जिन वीवर्स को नहीं मालूम कि कॉंटिनेंटल क्या है वो एक बार ऑनलाइन चेक करें क्या ब्रांड है और इस टायर कंपनी ने किन किन टायर कंपनी को टायर बनाना सिखाया है इंडिया में अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे काफी important videos हम लाने वाले हैं आपके लिए अब friends हम tire का nsd चेक करेंगे nsd क्या होता है हमारे विए उसको बता दूँ में यह होता है nsd gauge इस से हम tire की nsd calculate करते है first of all हम इसको 0 कर लेंगे यह 0 हो चुका है अब हम इसको इसके tread wear के अंदर insert करेंगे यह 8.41, same 8.41, same and same ठीक है तो काफी different premium level का tire बनाया गया है silica compound का इस्तमाल करा गया है gross कितने premium दिख रहे हैं आप देख सकते हैं जैसे आपको आपके कोई से भी premium गाड़ी के लिए अगर tire डलवाना है तो आप यही tire डलवाईए because इस में unconditional warranty भी आ रही है अभी जो sizes इसमें available है वो है 235 से लेके 50-20 तक के sizes available है means 235 सार 17, 235 सार 25 25 25 सार 25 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 यह sizes काफे सारी इसमें available हैं और काफे different sizes और launch होने वाली है भी company की तरफ से इसकी वारंटी के बारे में बता दू तो पास साल की वारंटी आएगी कंपनी की तरफ से जिसमें से के शुरू के जो दो साल रहेंगे उसमें 50% अन कंडिशनर वारंटी रहेंगी 50% वियर फेक्टर तक 50% वियर फेक्टर जिसा वीवर्स को नहीं मालूं 50% वियर फेक्टर क्य से रहेंगे उसके लिए नॉर्मल वारंटी कोई एर सप्रेशन या कोई बबल आ जाता है यहां पर साइड में कट इनर ट्रेट के ऊपर कट नहीं लगना चाहिए उसके रेस्ट ऑफ दे अलावा या तो फिर आपके टायर के अंदर तार कूड आते हैं उसके इस के अंदर आप